अस्सालावलेकुम स्ट्रेंट्स इंशाला इस लेक्चर में जो डिमावे थिरूम की रिमेनिंग एप्लिकेशन है उस पे जरा आ जाते हैं उन एप्लिकेशन को समझने से पहले आपको कुछ बाते पता हो नहीं चाहिए कुछ फॉर्मले आप देख लो वह यह कर लो के जैट है वह बराबर है कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा अगर हमने कॉंप्लेक्स नंबार लेट किया जिसका मॉडुलस हमने मन रख है यह जड़ की वैल्यू है सवाल है कि अगर मैं बनापॉन जट निकाला चाहरा हूं तो वह किसके बराबर हो का तो यहां तब इसको पहले कॉंजूगेट के बारे में आपनों को बताया था कि मेंजनेडी का साइन चेंज करना होता है लेकिर कोंजूगेट के बारे में अब यह समझे लोग और इसकी रिफ्लेक्शन होगा एक्सेस पर आपने शीषा रख आपको यहां पर घ्ल रहोगा तो जो conjugate है वो reflection होता है about x-axis यह जहन में रखो आप इसी तरह को complex number आपका यहाँ पे है तो exactly इसका जब आप conjugate निकालोगे तो आपको conjugate यहाँ पे मिलेगा तो यह बात आपनों को पता होने चाहिए दूसरी बात के जो multiplication होती है complex number में उसमें होता यह जब आप किसी एक complex number को दूसरे से multiply करते हो तो वो चीज़ rotate हो रही होती है इसको इस तरह समझो कि मिलपार्द एक complex number है 2 प्लस 3 आयोटा इस तरह करते है मैं इसको multiply करता हूँ 1 प्लस 0 आयोटा से खिर इसको तो कोई फर्द की नहीं पड़ाएगा इस तरह चेंज कर लें थोड़ा हाँ इसको multiply करते है 0 प्लस आयोटा से अब आगरा हम observe करो मैं ज़रा इसको draw करता हूँ 2 प्लस 3 आयोटा consider कर लो यह 2 है यह complex number यहाँ पे था इसका argument थोड़ा अजीब सा होगा तो हमको अच्छा complex number लेट कर लेते है वो ही अपना वाला कर लेके हम कौन सा 1 प्लस रूट 3 आयोटा वाला तो consider कर लो यह value जो है यह 1 है और यह value consider कर रूट 3 है यह आपा complex number draw कर दिया इसका argument क्या है 60 degree है तो इस complex number मतलब 1, root 3 जो complex number है इसको जब आप multiply करोगे 0 प्लस आयोटा से 0 प्लस आयोटा complex number consider कर लो अगर यह 1 है तो यह complex number यहाँ पे होगा 0 प्लस आयोटा simple आयोटा ना 1 आयोटा तो वो imaginary पे draw होगा यह complex number यहाँ पे है अगर आपक इस complex number का आयोटा आयोटा को 0 प्लस आयोटा से multiply करते हो तो होता क्या है कि यह वहाँ complex number जो है ना यह 90 डिगरी रूटेट हो जाएगा मतलब इसका argument क्या है इसको आपके 90 है तो यह वहाँ जो है यह 90 डिगरी रूटेट हो जाएगा कहने का मतलब इसको 90 डिगरी रूटेट करो अभी यहाँ पर आजाएगा यहां पर यहां पर आजाएगा और इसको आप अब भी घर सकते हो जाएगा यह भी हो जाएगा सबस्क्तिन नदिगरी रूट करया तो यह चीज सब्सक्राल कि उस सब्सक्रीणा इसको चैपिए और प्रणा किसम फर्कैसां यहां पे जो complex number था वो रूटेट होके यहां पे आ गया है तो किया किया आपने इस complex number को जब आपने इस से multiply किये इसका और नाइटी डिगरी शिफ्ट हो जाएगा यहां पे आके और जो इसके फिर कोडिनेट्स होंगे वह बन जाएंगे और इसको दूसरे लेंग्विज यह बोल सकते हो ना कि फिर्स आप इसको समझ लो कि जिरो प्लस आयोटा है complex number था उसको मैंने करें तो तक्रिवल 60 डिगरी रूटेट किया यह जैश्नकर से बात करो इसको मैंने कितना है जोरी यहां पे आया है प्लस इसके होने का मतलब यह है कि जैसे इस निकारो ना इसका मॉडलिस वन ता तो वन जैसे इटो प्लस आयटर से करोगे तो इसके लेंथ पर को फर्क नहीं पढ़ेगा क्योंकि इसका मॉडुलिस वन था वन से मॉल्टिप्लाइब रहेगी बस रूटेट हुआ था यह लेकिन अगर आप इसकी बात करो यह रूटेट भी होगा साथ सथ स्केल भी होगा कहने का मतलब जो इसका मॉडुलिस है साथ साथ और वह स्केल भी हो रहा होता है स्केल मतलब जो उसका मॉडुलिस है उसे मॉडीप्लाइब भी हो जाएगा कॉम्पलेक्स नंबर अगर मॉडुलिस वन था तो फिर आपको स्केल होते वे नजर नहीं आगा जाएगा यह नोट कर लिए नकर निकालने के डिफेंट लेज लगाइब कुछ एंपनि फड़ी करना करें किष्ड नापना ओड़ी पॉट भीन डिखनी इऊंपनोंटने कुछ बेसिक काम करने सबसे पहले आपको यहां पर मालूम करना है जैट प्लस वन अपॉन जैट तो जब आप इसको और इसको एड़ करोंगे इमेजनेरी पाट केंसल हो जाएंगे आपके पास आजएगा इसी तरह कर दोनों सेट की पाबन प्लस वनपाँंजर की पावर इसको अपस मेंड़ और यहां पर आप दोनों को एड़ करोगें तो अगेन अउन आउन शाइन थीटा माइन आउन आउन थिटा यह कैंसल हो जाएगे कॉस एन थीटा यह क्या हो जाएगा टू कॉस एन थीटा है जाएगा нок थिस्के साथ दिकर अगर में आपको बोलूँ कि याजट की पाउर एंड को सब्ट्रेट करो वन अपॉन तेको वन पॉन पॉन सेट की पाउर एंड हो एक इस पॉथर गर आप इस पे पाउर लगाओ तो इस पे पाउर एन आजाएगी ठीक है और अगे नवहीं काम सब्सक्राइब करो तो आपके पास पीछे यह बच रहाएं तो आपको बेसिक पता है तो आप काफी सॉल्फ कर सकते हैं इसकी हेल्प से डिफरेंट चीज़ें अब इन फॉर्मलों को यूज किस तरीके से करना है जारा उस पर आ जो और वो मेरे पास एक्जेम्पल्स यहां प आपके पास सवाब एक्सप्रस यह साइन की पावर 5 सीटा इन तरंस आफ मल्टिपल्स और उफ तीटा मतलब यूज करने का तरीका होगा आज सिंपल लैंग्युज में आपके करो किस्ट कि बढ़को की तो आयोटा साइन थीटा सब कर दो इसको यहां पर पाउइफ के इसको इसoba होन्हाइफ पौक के लघा दो किसमें हुकर सबसे के पावर भाइफ कर नाइड़ информ cesto अruce कुपर जांड थे अग यह होगा 5C1 5C1 5 के बराबर ही होता है 5 Z की पावर 4 और 1 अपाउन जेड़ क्यों होगा प्लस 5C2 10 होता है 10 Z की पावर Q 1 अपाउन जेड़ स्क्वाइर थिर 5 होगा जेड़ स्क्वाइर जेड़ क्यूब फिर होगा यहां पे नहीं एक और दफ़ा टैना चाहिए 5C3 यहां पर यहां पर यहां पर आएगा 5 और फिर एंड पर आजाएगा वन अपाउन जेड़ फाइगा तो इसको आप सिंप्लिफाइग दो पूरा जेड़ की पावर 5 प्लस व है यहां पर यहां पर यहां से आपके पास बचेंगा यहां पर साथ और यहां आपके पास आएगा वन पॉन गों लिए वहां पर नगेटिव आनाय इज़गा आप यहां पर आपको अटो आपने माइनस फाइव मतलब 9 सॉल्व करते हैं और यह होगा ऑन अब पॉन झालत लेंगे तो यह होगा सब्सक्राइब यह बराबर थी टू आयोटा साइन एंड थीटा एंड यहां पे क्या फाइफ थीटा अच्छा अगें क्यों लगाओ यह वजाएगा तू आयोटा साइन थीटा और आपने पाइफ सब्सक्राइब यहां पहले निकाल लेन ना तो यह है थी टू आयोटा की पावर फाइफ को इस वह पॉन अपॉन एटिटी पाइफ और यहां प्या मौझूद थीटा अच्छा जी ज़ीच जया पर यहां पर क्या मौझूद है यहां पर यहां पर क्लियर है कि आयोटा कैंसिल हो रहे है ठीक है यह वह लाइटा और अंदर आप सब्सक्राइब करें अपने साइन की पावर फाइब सीटा को कनवर्ट कर दिया मतला पाइब आपने किस तरह किया वाइजिंग दिमयार आपने इस से सिक्षीन हो गांगे हैं एक निया तो यह सरी ऐसे आप एकृट्रिक से आप एक टेडोमेट्रिक है उसको हमने पूरूफ करना है वह है कॉस 4 थीटा प्लस साइन 4 थीटा इक्वल टू 1 अपॉन 4 कॉस 4 थीटा प्लस 3 अब यह भी अप्लिकेशन है ट्रिणोमेट्री का इंटिटी को प्रूफ करना तो सबसे पहले आप आजाओ राइट हैं अब इसको सिंप्लिफाइड करने से पहले आपको दो बातों को पत सबसे पहले को देखते हम कॉस वाले पास क्या था के टू कॉस थीटा बराबर था जैट प्लस वन अपॉन जैट के तो पावर फॉर आपको लेनी है ले लेते हैं यह हो जाएगा सिस्टीन कॉस 4 थीटा अप्लाइब करो बाइनोमिल थिवरा यह हो जाएगा जाएगा जैट q1 upon z1 जैट तो फूर सी डू क्या होता है शिक्स होते हैं circ kur मैं जैट प्लस दबार फॉर जैट कुण फिर हो जाएगा फॉन अपॉन जैट कि फॉर तो सवल्ट करते हैं यह जाएगा सबसे इसको एक साथ कर लेते हैं अच्छा जी यह है और यह है फॉर अपॉन लो जैड़ स्कॉयर प्लस वन अपॉन जैड़ स्कॉयर और पीछे क्या बचेगा तो कैंसे लोगे जस्स बच जाएगा अब कर दो वैलिजूस वन अपउन 16 जैड़ प्लस वन अपउन जैड़ामे में वक्या बताया थे जाłड यह पराबर उता है कि तो एक एटा को सीटा के खाल नहkesे कि हैं तो जल्दी कर लेते हैं तो आयोटा साइन थीटा की होल पावर फोर तो आप सॉल्फ करो, यह हो जाएगा 16, आयोटा 4, साइन 4 थीटा, और इसको सॉल्फ करो, जैट की पावर 4, अगेन कोपिशेंट तो वह यह होंगे, बस नेगेटिव आपने लगाना है, यह जाएगा, अच्छा जी, यह 6 हो जाएगा, यह 4 अपन जाएगा, और यह 1 अपन Z4 हो जाएगा, तो डारा करते हैं, अच्छा यह आट और 4 को छोड़ दो, यह नहीं होता है, तो यह तो खत्म हो गया, यहाँ पे 1 अपन 6 ही ना जाएगा, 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 और आपके बाद बस 6 बच जाएगा, तो अगें, यहाँ पर 8 आएगा, यहाँ से 2 हट गया, यह वाला 2 भी हट गया, और यहाँ पर 3 आजाएगा, जब साइन 4 और साइन की पावर 4 थीटा और कॉस की पावर 4 थीटा सॉल्व कर लिए, तो आप क्या करो, अब आप लेफ्टेंट साइट को सिंप्लिफाइग करो, लेफ्टेंट साइट इस इक्वल तो, आप यह दोनों का एड़ गरो, तो सबसे मेरे अगरा में एड़ करेंगे, देखो, दोनों में 1 अपॉन 8 कॉमन है, तो 1 अपॉन 8 तो कॉमन ले लेते हैं, बाकी एड़ करते हैं, इस तरीके से आपने प्रूफ करने इन्मेटिक इन्टिस, को, हो गया हमारा टॉपिक लेरी वाला, अच्छा जी, इक और मेरे पास लिखा है, साइन की पावर सिक्स थीटा और वो लंबा सा लिखा है, पुरो प्रूफ करने आपको, मैंने बता जी, यह सेम ही है, तो प्रूफ करना आप लोगों कोई शू हो पैने, अच्छा जी, अब आपको क्या बुलाएंगे, अब आपको बुलाएंगे, जो कॉस फोर थीटा है न, इसको आपने एक्स्पेंट करना इस तरीके से, कि यह बराबर हो, कॉस फोर थीटा इस इक्वल तू, पॉलिनॉमियल ऑफ ट्रिणोमेट्रिक फंक्शन, साइन कॉस, मतलब इसके आंस कॉस, अब इसके टेक्निक हम क्या यूज करते हैं, बहुत ही सिंपल टेक्निक है, कॉस फोर थीटा वाली है, आप सिंपल एक काम करो, अब इसको कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा, कि जब मैं पाबर फोर लेता हूं, तो आंसर मेरे पास क्या आता है, बायुजिन दि सब्सक्राइब के बनावा है, तो वो जो कॉस फोर थीटा उसको अपनी जगा पर रहने दो, अपने जगा पर रहने दिया, और इसको मैं अपनी असानी के लिए किस्ता लिख सकता हूं, एक्स प्लस आयोटा वाय की पावर पोर, अशा बायूजिन अप्लाय करों, यह हो जा सब्सक्राइब ऊइटा क्योफ वाय क्योब फॉब फ्लस अजै और रोक करलो इसे हो जाएगा यहां पर, स्क्क्राइब स्क्राइब और इसकों और रिए यहां, है लुख़ा यहां यहां लें इससे आयोटा कॉमन होगे तो यह हो जाएगा 4XQY और आयोटा क्यूब जो है ना बच्चों वह माइनस आजाएगा और इसका आयोटा तो अलड़ी मेरे आपने सागे किया तो अब यह हो जाएगा कोज़़ थीटा माइनस इक्स कॉसच कोई सब्सक्राइब प्लस साइन को और दूसरा था साइन 4 थीटा मैंने बात में इजाफा कर दिया था इसके अंदर कि साइन 4 थीटा को भी एक्सप्रेस करना है तो यह है 4XQY-4XYQ सब्सक्राइब करें 4 92 थीटा साइन 3 시-4 थीटा सांस hasn ऐसे कि मैं आपको चॉप्ष करो कॉस्प्ONझ थीटा यह जो पूरा आर्म jumps प्रेटा जो पावर्ड फिर्मेंटर फंक्शन ना उनकी फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिये कॉस्पोर थीटा साइन फूर तरह कुछ टैंजन के केस्प भी कर लेते हैं जैसे मेरे पास लिखावा यहां पे एक्सप्रेस करने वारा तो आप समझ क्यों ना एक्सप्रेस में तो कुछ नहीं हो रहा आप वह तो आप में देखें सब्सक्राइब अगर आपके पास आजए पूर्फ करो टैंजन टीटा मुटिप्लाइर थी माइनस टैंटी स्कॉयर यह इसको इसी फॉर्मिल लिखते हैं ना टूटी 3 माइनस 10 T स्कॉयर प्लस 3 T की पावर 4 दिवाइड बाई 1 माइनस 15 T स्कॉयर प्लस 15 T 4 माइनस यह इंट बिगा रिखाऊ है T की पावर 6 यह आपको प्रूफ करना है वेर आगे आपको बोला जाए कि T जो है वो टैंजन टीटा के बराबर है असानी के लिए ताक्या आपको मसला ना हो कहरेंगा मसला टैंजन 6 थीटा को आपने यह जो है जी स्पूफ करने ही क्या ठीक है नहीं तो कोई इश्चु नहीं है आपनी क्या करना है बस आपने प्रूफ स्टार्ट करना है और अपनी लेफ्ट एंड साइड पिक करनी है ले आप बोलो कि जो आप इसको किस तरह रखें इस तरह हमने रखने तो फॉर इसमिल डिमार्वर्ट तुरूंग अप्लाइब करते हैं आपको बोला जाए कि कॉस्ट थीटा प्लस आइवटा साइन थीटा कि होल्ट पावर 6 इस पर जब आप इमार्वर्ट थीटा प्लस इस पर अप्लाइब कर दो लिकन अभी हम अपनी असानी के लिए इसको वाई कर देते हैं ठीक है तो जब अप्लाइब करोगे यह हो जाएगा एक्स इंटू एक्स की पावर 6 प्लस अब यह होगा सिक्सी मां सिक्सी बढ़ाबर होता है एक्स फाइफ और आयोटा-वाइ फि इसक्स इंटू फाइफ 30 15 हो जाएगा तो 15 X 4 अच्छा 63 क्या होगा 6 एक्स इंटू 5 इंटू 4 2 इंटू 5 इंटू 4 40 चैनले का फिर अगें 64 होगा जो के इसी के बराबर होगा 15 प्रोज़ाइगा 6X आरटा की पावर 5 प्रोज़ाइगा आरटा वाइकी पावर 6 अच्छाची स्वार्फ करते हैं वजी इसको यह जाएगा एक 6 अज़र को अमने साथ करने तो यह नहीं है अगे यह लोगा यह माइनस 15 x4 वाइस को यह होगा दो कि वहाबर होता है 15 x2 y4 और आयोटा की पावर 6 जो है यह बरादर होता है माइनस वाइए तो यह हो जाएगा माइनस वाइक पावर 6 यह जिए अब इसको देखते हैं इसको यह दो कॉमन ले लो 6 x 5 5 अच्छो जी आयोटा क्यों माइनस होता है माइनस हो जाएगा 40 x qy q इसी तरह यह हो जाएगा सिंपल 6 x y की पावर 5 तो आपके पास वैल्यूस आगी है मैं आप डारेक वैल्यूस पुट करता हूं पाके अपने बचा सके आप लोग अभी लेट करने के बाद अभी पुटना अगरो वना कलेशन तोड़ी मुश्किल हो जाएगे आप इसी फॉर्म में पुट कर दो यह चीज जो है इसको इनुमेंटर में पूट कर दो तो साइन 6 थीटा की जगा पूट कर दो 6X5Y-40XQYQ plus 6XY5 और नीचे के काुस थीटा यह कॉस थीटा की वैली ने X6-15 X4Y² प्लस 15 X²Y² माइनस Y की पावर 6 यह 4 है अब आप दिखा आपको प्रूफ क्या करना है आपको प्रूफ करना है सबसे पहले बहार 2 आया है तो आप किसे तर 2 लिया हो उपपर से हम 2 कॉमन लिलेंगे तो आजएगा हमारे पास एक दुमारे पास भाठ हुआ देगा दूसरा है T मतब टेंजेंट बहार मौद है टेंजेंट क्या होता है साइन अपॉन कॉस होता है तो इसका मतलब उपपर से आपको साइन चाहिए नीचे से आपको कॉस चाहिए लिकिर इस तरीके से पहरी-पहरी बश्याद में सब आपको कॉमन लेना होगा तो इसका मतलब है कि एक तो आपने 2 ले लिए उपर से और साथ-साथ उपर से आपको में ले लो एक्स की पाबर फाइव वाय यहाँ में कॉमन ले लिए तो आप उपर से क्या पचेएगा उपर से बचेएगा 3 minus 2 common ले लिए 20 जब इस से आप x5 common लोग है तो x5 नीचे आने का मतलब भी x की power minus 2 हो जाएगा और जब y common लोगे यह y square होगा प्लस जब 2 common लोगे 3 यह हो जाएगा x की power minus 4 यह थोड़ी देखिलना simple महत है यार common लेने के बाद को इतना मुश्किल चीज नहीं है और इसमें सब common ले लो क्यूंके denominator में 1 आया है नहीं यहां पर आजाएगा x की power minus 6 y की power 6 observe करना है power दोनों की सेम होनी चाहिए negative positive हो सकती है देखो minus 2 2 minus 4 4 minus 2 2 power same है negative में बिशाग हो सकती है मसला नहीं है यहां पर दो negative नहीं आएंगे यह negative नहीं है अब आप final step क्या है आप इसको cancel करो यह पूरा cancel हो जाएगा अब देखो y upon x है मतलब sign upon cos जो कि आपको टेंजेंट देदेगा बार 2 है तो आपको दिखते वे लग रहा है ठीक है अच्छा जी तो हम एक काम करते हैं अब हम x और y की value put कर देते हैं तो उपर y बचा हो है y के साइन के बराबर नीचे x है यह हो जाएगा अब इसकी बात करो तो उपर 3 है नीचे 1 है आपको दिखने में लग गया था यह माइनस 2 x की पावर माइनस 2 y का स्कॉर मतलब x की पाव माइनस 2 को नीचे ले जो एक स्कॉर करो मतलब साइन स्कॉर मतलब 10 इसकी बात धाएगा तेंजन फोर इसकी बात यह हो जाएगा यह जाएगा तैंडेनिट फोर अच्छा जी प्लस 15 टेंजेंट 4 और एंड फे होगा माइनस टेंजेंट की पावर 6 तो अब मैच करो exactly और हां मैच कर रहे हैं तो इस तरीकी के सवाल भी आ सकते हैं आपको आने चाहिए है कि jaga salt प्रसाइब सामने में प्रूप क्या करना है इसमें कि एक प्रूफ करना कि एक टैंजन 4 है फोल एशर्मomy अ elements 4 एड़ जो करने तो यह यह तो जब आप नाद इसके बाद common लेने वाले तो यहां तक तो आपनों कर लोगे तो यहां तक आपको बता देता हूं यहां तक क्या है कियों लिखाव है पुट करने के बाद आपके पास क्या आया था 4CQ नहीं different form में लिखा है मैं आपनी form में लिखता हूं 4XQ Y-4XYQ divided by X की पावर 4-6X4 sin2 नहीं दोनों स्क्वाइर है और प्लस Y4 अब आपने क्या कर रहा होगा सवाल को आप देखो दरब सवाल में है कि भाई 4 तो आपने common लिए ना देखो 4-4 1-6 1-6 1-6 1 तो constant as it is ही है जब आप values पूट करोगे न साइन 4 थीटा कॉस पूर थीटा की तो कोफिशंट तो exact आपके मैच करें सवाल से आपके अपने common लिए cancel करना है वो क्या करना है देखो कि आप observe करो यहां में बस थीटा बचावें का मतलब sign upon cos यहां से क्या common लोगिकर sign upon cos बचेगा मैं अगर यहां पे x 4 लोगा तो यहां पे x-1 बचेगा और यह वाय बन ए मतलब y upon x मतलब sin upon cos इसका मतलब मैं x4 common नहीं तो मुझे नदर आ रहा है कि और नीचे में देखो यह लिखा रहा है इसका मतलब मुझे सब प्लस एक्स-4 निचे से भी एक्स-4 common लोगे तो नीचे भी एक्स-4 common लोगे प्लस-4 यह पूरी चीज़ है y upon x मतलब sin upon cos मतलब tangent यह है sin q upon cos q मतलब tangent q यह है sin square upon cos square मतलब tangent square और यह है sin 4 upon cos 4 जो कर तो इस तरह इसका असानी से प्रूफ कर सकते हो तो यह basic basic बातें जो हैं यह आपको प्रूफ करने को दी जा सकते हैं फिर मेरे पाएक सवाल है कोई बड़ी बात नहीं है आप लोगों को तरीके बता दिए ज्यादर दो तरीके यहां पर होते हैं express की फॉर में जाओ करते हो ना अगर आपके पास पावर वाला है जैसे साइन फाइव साइन फॉर कॉस फॉर इस तो आप क्या यूज करते हो इस तरह एक्सप्रेस करोंगे और अगें पाइन में अप्लाइब करोंगे तो दो मैठोड है जिनके जरीए से आप एक कर सकते हो इस लेक्शर में इतना ही है इन्शाला कॉंप्लेक्स अंबर का अफ्री पोश्चन है कर्व से लेट तो वह इंशाला नेक्स लेक्शर में कंप्लीट हो जाएगा और फाइनली हम जो केलक्स वाला पॉश्चन है उस पर शिफ्ट हो जाएंगे इस लेक्शर में इतना ही कोई से जर्शन हो तो बता देना अल्लाहाफिस